हेलो फ्रेंड्स, मैं शिखा एक बार फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ, जो है बालूशाही की रेसिपी। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं बीच-बीच में कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स ऐसी बताऊंगी जिनसे हमारी बालूशाही बहुत ही जूसी और बिल्कुल खस्ता बनकर तैयार होंगी। साथ ही अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने बाउल लिया है, उससे हम मेज़र करेंगे। आप कोई भी कप या बाउल ले सकते हैं। यहाँ मैंने दो कप मैदा लिया है और ये लगभग वज़न में 400 ग्राम है मैदा। और हम यहाँ पर जो भी कटोरी या बाउल लेंगे उससे नाप कर थ्री बाई फोर कप हमें घी लेना है। घी को हमें गर्म या ठंडा नहीं रखना है, नॉर्मल रखना है। यहाँ मैंने आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक पिंच नमक लिया है और आधा का आधा कटोरी उसी से मिलाकर पानी लिया है। आप ध्यान रखें, अगर बेकिंग सोडा लेते हैं तो आप इसका रेशो हाफ़ कर देंगे, क्योंकि बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा दोनों अलग-अलग होते हैं। और यहाँ देखिए, अपने को जो आटा है इसको केवल मिक्स करना है फिंगर की हेल्प से। हमें इसका रोटी की तरह डो नहीं बनाना है। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, इनको आपस में बस मिक्स करना है। हमें डो की तरह बहुत प्रेशर देके इसको नहीं लगाना है। और ये सब मिक्स होने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और इतनी देर में हम अपनी चाशनी को रेडी करेंगे। यहाँ आप किसी भी प्लेट से ढककर रख दें। और यहाँ मैंने, आप जो भी बाउल लेते हैं जहाँ पर मैदा मेज़र किया है, उसी बाउल से आप चीनी लीजिए। डेढ़ कप चीनी ली है हमने और डेढ़ कप जितनी भी हम चीनी लेंगे उसका हम आधा पानी डालेंगे, है ना। तो यहाँ पर मैंने थ्री बाय फोर कप पानी लिया है और इसे हम गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। यहाँ मैंने तीन से चार इलायची ली है जिसे कूट कर डाल दिया है और यहाँ कुछ केसर की कलियाँ ली हैं, दस से बारह कलियाँ, और उनको मिक्स कर दिया है। इससे क्या होगा, जो रंग है हमारी बालूशाही का वो बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार होगा। हम यहाँ पर कोई भी फूड कलर यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम केसर यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने आधा नींबू का रस डाला है। नींबू का रस हमें फ्लेम बंद करके डालना है। इससे क्या होता है कि जो चीनी है वो उसमें वापस से जो क्रिस्टलाइजेशन होता है वो नहीं होता है, वो जमती नहीं है वापस से। अब हम अपने डो को वापस देख लेंगे और इसे अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर देंगे फिंगर की हेल्प से। और आपको इस तरीके से इसको फैला देना है। आपको बड़ी परात में ही अपना मैदा मारना है और इस तरीके से बीच में काटते हुए इसको सात से आठ बार इस स्टेप को बार-बार फॉलो करना है। इससे क्या होगा कि जो हमारी बालूशाही है उनमें बहुत अच्छी लेयर्स बन के तैयार होंगी और वो अंदर से प्रॉपर तरीके से जूसी रहेंगी। और देखिए, इसका मैंने मैदा का ये स्टेप सात से आठ बार फॉलो किया। उसके बाद इसके चार पोर्शन कर लिए हैं। एक पोर्शन को अच्छे से रोल करके और उनके कट कर लिए हैं। यहाँ देखिए, इस तरीके से हमें पहले हाथों की हेल्प से गोल करना है और बीच में फिंगर की हेल्प से एक होल कर देना है, जिससे कि ये बालूशाही फूले नहीं। तो इस बीच में जो होल किया है इसको आपको ज़रूर से करना है। अगर आपको लगता है कि कॉर्नर से ज़्यादा फट रही है तो आप इस तरीके से पिंच करके इसको दबा सकते हैं। आपके जो कॉर्नर्स हैं वो खुले नहीं होने चाहिए, बाहर से बालूशाही बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए। वो सिकने के बाद उसमें अपने आप से लेयर्स आने लग जाएंगी। देखिए यहाँ मैंने सारा बना के तैयार कर लिया। इसमें लगभग चौदह बालूशाही तैयार हुई हैं। ये आपको दिखने में छोटी लग रही होंगी, लेकिन ये जब सिकेंगी तो सिक कर ये और बड़ी हो जाएंगी फूल कर। यहाँ देखिए मैंने घी लिया है, यहाँ पर मैंने दो कटोरी घी लिया था और इनको बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें डालना है और इन्हें करीबन 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। ये अपने आप ही धीरे धीरे करके ऊपर आएंगी। इनको बार बार पलटना नहीं है, नहीं तो ये टूट जाएंगी घी के अंदर। और केवल इनको एक बार ही टर्न करना है। और देखिए यहाँ सिक चुकी हैं, हम इनको निकाल लेंगे और इनको निकालने के बाद डायरेक्ट चाशनी में हमें डालना है। और जब हम चाशनी में इसको डालें तो चाशनी हल्की सी गुनगुनी होनी चाहिए, जिससे क्या होगा कि जो भी जितना भी चाशनी होगी वो सारी बालूशाही के अंदर तक पहुंच जाएगी। यहाँ हमने सेकंड बैच भी डाल दिया है। देखिए ये बनकर तैयार है। अब हम इनको चाशनी में पलट देंगे। पाँच मिनट के लिए आप इनको रहने दीजिए, उसके बाद उसको दूसरी तरफ पलट दीजिए और पाँच मिनट उसको भी रहने दीजिए। और इतने में ही देखिए अंदर से मैं आपको एक तोड़ कर दिखाऊंगी। और यहाँ पर हम ऊपर से ग्रीसिंग करेंगे। यहाँ पर मैंने पिस्ता लिया है, पिस्ता से कर सकते हैं आप, चाहें तो काजू या बादाम किसी से भी कर सकते हैं। और ये देखिए मैं एक तोड़ कर दिखाती हूँ कि अंदर से भी देखिए कितनी जूसी है। देखिए प्रॉपर तरीके से अंदर जूस गया हुआ है इसके। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.